ਹੈਲੋ एवਰੀਵਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ YouTube channel ITSGKGURU G ਤੇ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਮਨੁੱਖੀ ਰੋਗ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਾਣੂਆਂ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਰੋਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਟੋਜ਼ੋਆ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਰੋਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉੱਲੀਆਂ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਰੋਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਰੋਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਮਨੁੱਖੀ ਰੋਗ ਤੋਂ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਨੰਬਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੱਕੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ, ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਜੇਕਰ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਚੈਨਲ ਤੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਤੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨਾ, ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹਰੇਕ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਨਵੀਂ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰਿਕ ਹੋਵੇਗੀ ਉਹ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ।
हाँ जी, सबसे पहले पढ़ते हैं कवक से होने वाले रोग, यानी कि पंजाबी में मैं कहूँ तो ਉੱਲੀਆਂ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ रोग। तो सबसे पहले हम कवक के बारे में पढ़ लेते हैं। कवक यानी फंगस, ये एक प्रकार के जीव हैं जो अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थ से प्राप्त करते हैं। फंगस है जो एक प्रकार के जीव हैं जो अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है इसके बारे में, कवक जीवों के वर्ग को वनस्पतियों में वर्गीकृत किया जाता है, यानी कि इनको वनस्पति में वर्गीकृत किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है इसके बारे में, इस वर्ग के सदस्य पर्णहरिम रहित होते हैं, यानी कि इनके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, इसके अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है, माइकोलॉजी कहा जाता है। हाँ जी, चलिए ट्रिक की ओर चलते हैं। कवक से होने वाले रोग को हम इस ट्रिक से याद कर सकते हैं। ट्रिक क्या है, गंजा दामाद खाए फ्रूट। फिर से रिपीट कर देते हैं, ट्रिक है जी गंजा दामाद खाए फ्रूट। इससे कैसे याद होगा, देखिए गंजा से गंजापन, इसी के साथ साथ ही कर लेते हैं कि ये किसको प्रभावित करता है और इसके क्या कारण हो सकते हैं। तो गंजापन है जो किसको प्रभावित करेगा, सिर को, और इससे क्या होगा, जो सिर के बाल हैं वो झड़ना स्टार्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट था दामाद। दामाद से दो वर्ड बनेंगे, दमा से दमा जो प्रभावित करता है फेफड़ों को, और इससे इसके कारण क्या होता है, कवक स्पोर जाल बन जाता है फेफड़ों के अंदर। और द से क्या है, दाग, जो किसको प्रभावित करता है, त्वचा को। इससे क्या होता है, त्वचा के ऊपर लाल रंग के दो दाग बनने स्टार्ट हो जाते हैं। खाए से क्या है, खाज, ये भी प्रभावित करता है त्वचा को, जिससे शरीर पे खुजली होनी स्टार्ट हो जाती है। फ्रूट, फ्रूट से क्या है, एथलीट फुट, ये रोग किसको प्रभावित करता है? त्वचा को। और इससे क्या होता है? पैरों की जो त्वचा है कटने फटने लग जाती है। फिर से रिपीट कर देते हैं, कवक से होने वाले रोग कैसे याद करेंगे? ट्रिक क्या थी? गंजा दामाद खाए फ्रूट, गंजा से गंजापन, दमा से दमा, द से दाग, खाए से खाज और फ्रूट से एथलीट फुट। तो नेक्स्ट ट्रिक की ओर चलते हैं। आई होप आपको ये ट्रिक याद हो गई होगी। हाँ जी, नेक्स्ट ट्रिक है प्रोटोजोआ से होने वाले रोग। तो सबसे पहले प्रोटोजोआ के बारे में पढ़ लेते हैं। ये एक एक कोशीय जीव है। इसकी कोशिका यूकैरियोटिक प्रकार की होती है। हाँ जी, यहाँ पे वर्ड आया है यूकैरियोटिक। तो ये हम जब चैप्टर करेंगे फंडामेंटल यूनिट्स ऑफ लाइफ, तो उसमें हम सेल के बारे में पढ़ेंगे, उसमें हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया हुआ है? नेक्स्ट है ये साधारण सूक्ष्मदर्शी यंत्र से आसानी से देखा जा सकता है। जो प्रोटोजोआ है ये साधारण सूक्ष्मदर्शी यंत्र से देखा जा सकता है। और लास्ट क्या है, एग्जाम्पल दी हुई है जैसे अमीबा, हाइड्रा और पैरामीशियम, ये सभी क्या है, प्रोटोजोआ। तो चलिए ट्रिक की ओर चलते हैं। प्रोटोजोआ से होने वाले रोग को हम किस ट्रिक से याद करते हैं? तो ट्रिक दी हुई है। ट्रिक क्या है? कल आम पानी में पका। वेरी फनी ट्रिक है, कल आम पानी में पका। तो इस ट्रिक से हम प्रोटोजोआ से होने वाले जितने भी इम्पोर्टेंट रोग हैं वो आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे कल से कालाजार, इसी के साथ हम पढ़ते जाएंगे कि ये किसको प्रभावित करता है और इससे क्या होता है। तो कालाजार प्रभावित करता है अस्थि मज्जा को, इससे क्या होगा, तेज बुखार। नेक्स्ट है आम, आम से क्या दिया है, एमेबी पैचिस, जो आंत को प्रभावित करता है, इससे क्या होता है, खून के साथ दस्त आने स्टार्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट पानी से दो वर्ड हैं, पा से है पायरिया जो मसूड़ों को प्रभावित करता है, इससे मसूड़ों में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। नी से निद्रा रोग जो मस्तिष्क को प्रभावित करता है, इससे क्या होता है, बहुत नींद के साथ बुखार जो हो जाती है। नेक्स्ट क्या है, मैं से मलेरिया जो तिल्ली और आरबीसी को प्रभावित करता है, इससे क्या होता है, ठंड के साथ बुखार होती है। और लास्ट है पक्का, पक्का से पैचिस जो आंत को प्रभावित करता है, इससे भी क्या होता है, दस्त के साथ खून आना स्टार्ट हो जाता है। तो इस ट्रिक से हम प्रोटोजोआ से होने वाले जितने भी रोग हैं वो आसानी से याद कर सकते हैं। ट्रिक फिर से रिपीट कर देता हूँ, कल आम पानी में पका। तो नेक्स्ट ट्रिक की ओर चलते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट नेक्स्ट दिया हुआ है वायरस से होने वाले रोग। तो सबसे पहले इसके बारे में पढ़ लेते हैं। ये अकोशीय अति सूक्ष्म जीव है, ये अकोशीय अति सूक्ष्म जीव है, ये केवल जीवित कोशिका में ही वंश वृद्धि कर सकते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो वायरस है केवल एक जीवित सेल के अंदर ही वृद्धि कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ये नाभिकीय अम्ल और प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा क्या दिया है, शरीर के बाहर तो ये मृत्यु समान होते हैं परंतु शरीर के अंदर जीवित हो जाते हैं। तो ये पॉइंट भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो वायरस हैं शरीर के बाहर मृत्यु समान होते हैं परंतु शरीर के अंदर जाने के बाद ये जीवित हो जाते हैं। तो चलिए ट्रिक की ओर चलते हैं कि हाँ जी, इसकी ट्रिक है ए चाचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो। जिसे कोई छोटे बच्चे शरारत कर रहे हैं और एक बड़ा लड़का कह रहा है अपने चाचे को कि ए चाचा इन्हें डांटो और इनके खरे गाल पे छापो, यानी कि इन्हें थप्पड़ मारो। तो इस ट्रिक से हम कैसे याद करेंगे वायरस से होने वाले रोग। तो ए से क्या है, ए से बनेगा एड्स, जो किसको प्रभावित करता है, यहाँ पे आर बी सी लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ पे कर लो आप डब्ल्यू बी सी, तो ये करेगा वाइट ब्लड सेल को प्रभावित। नेक्स्ट क्या है, चचा, चचा से यहाँ पे स्टार बना के लिखा है क्योंकि पहले सीरीज़ में नहीं लिखा था। तो चचा से क्या है, चेचक, ये किसको प्रभावित करेगा, संपूर्ण शरीर को। इन्हें, इससे दो वर्ड बनेंगे, इनसे क्या है इन्फ्लुएंजा जो प्रभावित करेगा संपूर्ण शरीर को, और है से क्या है हेप्रिस जो प्रभावित करेगा त्वचा को। नेक्स्ट दिया था डाटो, डाटो से डै से क्या बनेगा डेंगू सर जो संपूर्ण शरीर को प्रभावित करता है, और टै से ट्रिकोमा जो आँख को प्रभावित करता है। नेक्स्ट वर्ड था खरे, इससे भी दो वर्ड बनेंगे, ख से क्या है खसरा जो संपूर्ण शरीर को प्रभावित करेगा, रे से क्या है रेबिस जो तांत्रिक तंत्र को प्रभावित करेगा। नेक्स्ट था गाल, तो गाल से गलसुआ जो पैर और थायराइड ग्रंथि को प्रभावित करेगा। नेक्स्ट था पै, तो पै से पीलिया जो यकृत को प्रभावित करेगा, और लास्ट था छापो, छह से क्या है छोटी माता जो संपूर्ण शरीर को प्रभावित करेगी, और पो से क्या है पोलियो जो गला, रीढ़ की हड्डी और नाड़ी संस्था को प्रभावित करेगी। फिर से रिपीट कर देते हैं ट्रिक। ट्रिक क्या थी, ए चचा इन्हें डांटो खरे गाल पे छापो। तो ए से क्या था एड्स, चचा से चेचक, इन से क्या था इन्फ्लुएंजा, है से क्या था हेप्रिस, डै से डेंगू, टै से ट्रिकोमा, ख से खसरा, रे से रेबीज, गाल से गलसुआ, पै से पीलिया और छपा में से छः से छोटी माता और पो से पोलियो। तो इस ट्रिक से आपको वायरस से होने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट रोग है वो ट्रिक से याद हो जाएंगे। आपको क्या करना है, कॉपी पे ये दो तीन बार लिख के देखना है और जितने भी रोग है वो भी सीरीज़ वाइज आपको लिखना है, तो इससे आपको याद हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हाँ जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।